लेकिन अब आपको लॉटरी के बारे में बताएं तो राहु का दूसरे भाव से या ग्यारहवें भाव से किसी से भी संबंध बन जाए तो आपको अवश्य धन लाभ होगा। अब ये लॉटरी से धन लाभ क्यों कराएगा राहु? क्योंकि जो राहु है वह अकस्मात घटित होने वाले घटनाओं का कारक है। अनायास, अचानक, एकाएक कोई भी घटना घटित करा देता है। लॉटरी भी उसमें से एक है। अचानक धन लाभ के योग बनाएगा। तो जब राहु जन्म कुंडली के दूसरे भाव से संबंध बनाए या जन्म कुंडली के एकादश भाव से संबंध बनाए तो जातक को अचानक अनायास एकाएक धन लाभ के भी योग बनते हैं। अब इसके साथ साथ आप यह भी समझते चलें कि प्रिय दर्शकों, हर एक चीज का दो पहलू होता है। राहु अचानक घटित होने वाले घटनाओं का कारक है तो अचानक धन लाभ कराएगा तो अचानक धन हानि भी करा सकता है। लॉटरी आप खेलेंगे तो जरूरी थोड़ी है कि अचानक धन लाभ होगा ही होगा, हानि भी हो सकता है। इसी में से जुआ भी है। लॉटरी, सट्टा, जुआ, ये सब जो है राहु का ही प्रभाव आता है इन पर। राहु इस इन सब विषयों का कारकत्व राहु के पास है। तो लॉटरी, सट्टा, जुआ आदि से धन लाभ भी हो सकता है और धन हानि भी हो सकता है। तो राहु जब दूसरे और एकादश भाव से संबंध बनाए, यानी कि उसी भाव में बैठा हो या उस भाव के मालिक के साथ बैठा हो या राहु उस भाव पर दृष्टि रख रहा हो, जैसे जन्म कुंडली के पंचम भाव में जब राहु बैठेगा तो एकादश पर भी दृष्टि होगा और सात आठ नौ, और मान लीजिए जन्म कुंडली के सप्तम भाव में बैठेगा तो यहां से पंचम दृष्टि आय पर होगा। जन्म कुंडली के तीसरे भाव में बैठेगा तो नवम दृष्टि लाभ पर होगा। तो तीसरे, पांचवें और सातवें भाव में बैठकर राहु लाभ को देखेगा या लाभ भाव में ही राहु बैठा हो। इसी प्रकार राहु दूसरे भाव में बैठा हो या जन्म कुंडली के दसम भाव में बैठा हो या जन्म कुंडली के अष्टम भाव में बैठा हो या जन्म कुंडली के छठवें भाव में बैठा हो, इन भावों में भी बैठकर राहु का संबंध जन्म कुंडली के दूसरे भाव से या जन्म कुंडली के एकादश भाव से बनता है या एकादशेश या द्वितीयेश से राहु का संबंध बने। अब आपको मैं ये स्पष्ट कर दूं, नहीं तो आप दुविधा में पड़ जाएंगे कि लॉटरी से धन लाभ होगा या धन हानि।
तो राहु यदि आपके जन्म कुंडली में शुभ अवस्था में बना हो, योग कारक अवस्था में बना हो, तो आपको लॉटरी से अवश्य लाभ दिला देगा। और यदि अयोग कारक हो, योग कारक नहीं हो, अशुभ अवस्था में हो, तो आप समझिए कि आपको लॉटरी से हानि का भी योग बन सकता है।